नमस्कार and welcome to all of you in global lookout. दोस्तों रिसेंटली uk की तरफ से काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट india के लिए देखने को मिल रहा है, काफ़ी ज़्यादा बैकिंग india के लिए देखने को मिल रहा है। दरअसल वेस्ट को तो हम लोग जानते हैं कि काफ़ी टाइम से वो india को सपोर्ट कर रहा है, india को एज अ फेवरेबल कंट्री देखता है, क्योंकि चाइना जो उनके लिए कॉमन एनिमी बना हुआ है उससे उनको लगता है कि india टक्कर देने में, india उसको डिफीट करने में काफ़ी बड़ा प्लेयर साबित हो सकता है। इसीलिए india को काफ़ी ज़्यादा आजकल पसंद किया जा रहा है, पिछले कुछ सालों से पसंद किया जा रहा है वेस्ट में। लेकिन अभी क्या हुआ है कि uk ने कुछ ऐसा कर दिखाया है जिसकी जो उम्मीद होती है uk से वो बहुत ही कम रहती है। आप लोग को पता होगा कि uk और पाकिस्तान के रिलेशन बहुत टाइम से ही बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। अक्सर uk के पार्लियामेंट में uk का जो मीडिया हाउस है बीबीसी, वो india को क्रिटिसाइज़ करता रहता है हर पॉइंट पे। लेकिन हाल में क्या हुआ है कि इसका ठीक उल्टा देखने को मिला है। uk की तरफ से आप लोग ऐसा समझ सकते हो कि इम्प्लिसिटली ऐसा कहा गया है कि चाहे G7 हो चाहे G20, India is the country which we want. हुआ क्या है कि आप लोग को पता होगा कि जब से G20 की मीटिंग india में कराने की बात हो रही थी, लास्ट ईयर से ही जब इस चीज़ की बात होने लगी थी कि india में G20 समिट होगा और india में भी कश्मीर में कुछ मीटिंग्स इसके लिए रखी जाएंगी, तब से पाकिस्तान की तरफ से इसको क्रिटिसाइज़ किया जा रहा था। इसके अलावा टेररिस्ट ग्रुप जो है वो लगातार india को धमकी दे रहे थे और इवन कि india में भी कुछ लोग ऐसे थे जो कि इसको मना कर रहे थे कि यहाँ पर india को नहीं कराना चाहिए, जो कि रहते हैं india में है लेकिन उनके जो विचार है वो पाकिस्तान के साथ मिलते हैं, उस तरीके के ये लोग थे जो india को मना कर रहे थे इसके लिए। पाकिस्तान और चाइना ने तो दुनिया भर की जितनी भी मेंबर कंट्रीज़ हैं इसकी उन सबको ये लिखा भी था कि ये मीटिंग आप लोग ज्वाइन मत करो। कश्मीर में जो मीटिंग होने वाली है 22-23 मई को, जो अभी कुछ दिन बाद होगी भी, इसको आप लोग ज्वाइन मत करो क्योंकि कश्मीर एक डिस्प्यूटेड एरिया है और डिस्प्यूटेड एरिया में ये मीटिंग india रख के इस चीज़ को, इस डिस्प्यूट को और भी ज़्यादा स्पार्क देना चाहता है। इसके अलावा यासिन मलिक का नाम आप लोग ने सुना होगा कई बार, ये india का एक टेररिस्ट है, india में रहता है। जेकेएलएफ इसका एक ग्रुप है, अपने आप को सेपरेटिस्ट कहता है, लेकिन इनफ एविडेंस है india के जो सिक्योरिटी एजेंसीज हैं उनके पास कि ये टेररिज्म फैलाने का काम करता था कश्मीर में। ये जेकेएलएफ जो कि मैंने आप लोग को बताया इसका ऑर्गेनाइजेशन है, ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर्ड भी है india में। इसने भी जितनी कंट्री हैं G20 के मेंबर उन सबको ये लेटर लिखा था कि ये मीटिंग आप लोग मत ज्वाइन करो क्योंकि india जो है वो कश्मीर को मिलिट्री जोन बना रहा है। कश्मीर के जो लोग हैं वो काफ़ी ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं india के हाथों, india के security forces के हाथों, इसलिए आप लोग को ये मीटिंग कश्मीर में ज्वाइन नहीं करनी चाहिए, इसके अंदर नहीं आना चाहिए। तो इस तरीके का जो propaganda है वो काफ़ी टाइम से चलाया जा रहा था पाकिस्तान द्वारा, चाइना द्वारा और इवन कि india में भी, जैसा कि मैंने आप लोग को बताया, इस तरीके के जो लोग थे उनके द्वारा। ना अब क्या हुआ है कि पाकिस्तान का जो सबसे close friend, one of the close friend जिसको पाकिस्तान समझता है, फ्रेंड तो बहुत बराबर वाला टर्म है, एक तरीके से अपना मालिक ही समझता है, अपना खलीफा ही समझता है। ऑटोमन एम्पायर्स की जो इनकी हिस्ट्री है उसके बलबूते पे, टर्की की मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ, आप लोग समझ ही गए होंगे, उसने तक पाकिस्तान की ये बात मानने से मना कर दी है।
अभी हाल में ही 11 मई को G20 का एक आ, मीटिंग होती है वाई ट्वेंटी करके, जो यूथ से रिलेटेड इशू होते हैं उस पर ये मीटिंग होती है। उसमें टर्की के भी डेलीगेट्स जो थे वो india में आए थे और ये मीटिंग भी कश्मीर में ही थी। इसीलिए न्यूज़पेपर में दुनिया भर के आर्टिकल्स में इस तरह की, की चीज़ें छप रही है कि टर्की डिच्ड पाकिस्तान। ना ये तो चलो अलग चीज़ हो गई, टर्की की बात हो गई। अब इस पे हुआ क्या है कि uk ने भी अपना पूरा स्टेटमेंट, उनका जो मन है वो पूरा बता दिया है। uk ने कहा है कि हम ये जो G20 मीटिंग है इसको ज्वाइन करने वाले हैं, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। और एक तरीके से पाकिस्तान का जो प्रोपेगेंडा है, पाकिस्तान जो काफ़ी टाइम से फैला रहा है कश्मीर में ये हो रहा है वो हो रहा है, उसको uk ने मानने से मना कर दिया, ऐसा कहा जा सकता है। तो अभी तक चाइना को छोड़ के कोई और ऐसी कंट्री नहीं है G20 के मेंबर जो कि इस मीटिंग में ना आए, जिसकी तरफ से अभी तक ये कहा गया है कि हम लोग इस मीटिंग में नहीं आएंगे, इसको ज्वाइन नहीं करेंगे। आगे देखना होगा कि बाकी कंट्रीज़ का कोई मूड चेंज होता है या नहीं, लेकिन अभी जो न्यूज़ है, अभी तक जो इन्फॉर्मेशन है उसके हिसाब से चाइना को छोड़ के सारी कंट्रीज़ इसको ज्वाइन करने वाली हैं। नो you may ask कि पाकिस्तान भी तो है, पाकिस्तान का नाम क्यों नहीं ले रहे आप लोग? तो आप लोगों को बता दूं कि G20 कंट्री जो है ये दुनिया की जो टॉप ट्वेंटी इकनॉमीज़ हैं, जो सबसे बड़ी इकोनॉमी के साइज है, उनकी कंट्रीज हैं ये। और पाकिस्तान टॉप ट्वेंटी में कहीं आप लोग को नहीं दिखेगा। G20 मीटिंग से G7 तो भूल ही जाओ आप लोग, कोई इसका लेना देना नहीं है, ना ही इसका कश्मीर से लेना देना है। लेकिन फिर भी उसके बाद भी इसके लाख इशू हो, दूसरे के इश्यूज में टांग अड़ाने की इसकी पुरानी आदत है। लेकिन ये जो uk का स्टेटमेंट है, ये uk का जो डिसीजन है, ये कहा जा सकता है कि एक बहुत बड़ा सेटबैक था पाकिस्तान के लिए और एक तरीके से बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद न्यूज़ है कश्मीर के लिए। दरअसल इस तरीके की मीटिंग जब भी किसी एरिया में होती है ना, तो उस एरिया में बहुत ही ज़्यादा हम लोग देखते हैं कि मनी फ्लो स्टार्ट होता है। एक तरीके से वहाँ की जो इकनॉमी है उसको एक बहुत ही बड़ा बूस्ट मिलता है। दुनिया भर के डेलीगेट, सौ डेलीगेट्स आते हैं, यहाँ पर होटल्स लेते हैं, फिर यहाँ पर रहते खाते हैं, जिसका जो का फ़ायदा होता है यहाँ के लोकल लोगों को होता है। यहाँ की जो चीज़ें हैं उसको एक्सपीरियंस करते हैं, आर्ट एंड कल्चर जो यहाँ का होता है उससे रिलेटेड जो चीज़ें हैं उसको खरीदते हैं। तो एक तरीके से आप लोग कह सकते हो कि बहुत ही ज़्यादा जो मनी फ्लो होता है इस एरिया में वो होता है, प्लस गवर्नमेंट जो होता है वो तो पहले ही से इन्वेस्ट करती है इनके लिए जो प्रिपरेशन है, इस मीटिंग के लिए जो प्रिपरेशन है वो कराने के लिए। तो इस तरीके से उस इकोनॉमी को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है, उस एरिया को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। लेकिन पाकिस्तान चाहता है कि हम तो बर्बाद हो रहे हैं, हमारी इकोनॉमी पूरी तरीके से ख़त्म हो रही है, कश्मीर भी आबाद नहीं होना चाहिए, कश्मीर की भी इकोनॉमी ख़त्म होना चाहिए। इसीलिए वो इसके पीछे पड़ा हुआ है कि कश्मीर में ये मीटिंग मत कराओ क्योंकि ये डिस्प्यूटेड एरिया है। ये तो हो गई चलो G20 की बात। इसके अलावा हुआ क्या है कि हाल ही में, और हाल ही में नहीं बहुत पहले से इस चीज़ की बातें हो रही है, uk ने हाल में ये कहा है कि अगर अपने आप को G7 को बचाना चाहते हो, चाइना को नहीं चाहते हो कि वो हम लोग को ओवर पावर कर ले, तो india को G7 का मेंबर बना लो।
और इस G7 कंट्रीज को जी एट कंट्री बना दो। जी एट पहले भी ये हुआ करता था, लेकिन क्रीमिया के एनेक्सेशन के बाद रशिया को इससे निकाल दिया गया, आप लोग को पता होगा इस चीज़ के बारे में। और ये वो कंट्रीज है जो आईएमएफ के अनुसार एडवांस इकोनॉमीज और लिबरल डेमोक्रेटिक इकोनॉमीज है। ईजी भाषा में आप लोग ये समझो कि ये जो टॉप की सेवन इकोनॉमीज हुआ करती थी उनने ये ग्रुप बनाया था और ये ग्रुप डिनोट करता है दुनिया की जो इकोनॉमीज है, टॉप इकोनॉमीज है उनको। 2020 तक ये सात कंट्रीज केवल मिलकर वर्ल्ड की जो जीडीपी है उसका 50% और टोटल पॉपुलेशन का 10% होल्ड करती थी, इनका ये शेयर था। और इसके जो मेंबर्स थे वो आप लोग देखोगे तो उसमें कनाडा है, फ्रांस है, जर्मनी है, इटली है, जापान है, uk है और यूएसए है। तो एक तरीके से आप लोग समझ लो कि यही थी वर्ल्ड की इकोनॉमी, ये सात कंट्रीज ही मेजर इकोनॉमीज थी वर्ल्ड की, इन लोग का ये ग्रुप था। और पूरा इकोनॉमी की वर्ल्ड का जो है कोर्स क्या होगा, आगे किस तरीके से इकोनॉमी बढ़ेगी, यही लोग आपस में डिसाइड करती थी। और थोड़ा सा अगर आप लोग को शॉर्ट में इसकी हिस्ट्री में बताऊं तो आप लोग खुद ही समझ जाओगे कि किस लिए ये ग्रुप बना था। 1973 में जो ऑयल क्राइसिस हुआ था वर्ल्ड का, उसके बाद इस ग्रुप का इनफॉर्मल रूप में निर्माण हुआ था। तो आप लोग समझ सकते हो इससे कि इसका नेचर, इसका जो पर्पस वो क्या होगा, इस तरीके के बाकी क्राइसिस इकोनॉमी में ना हो उसको देखने के लिए, उससे डील करने के लिए एक ग्रुप बनाया गया था। इस साल आप लोग को पता होगा कि अभी कुछ दिन बाद ही ये होने वाला है जापान में, इसकी मीटिंग 19 से लेकर 21 मई तक होने वाली है जापान में। हमारे जो प्राइम मिनिस्टर है मोदी जी, वो भी इस मीटिंग के लिए जाएंगे। नाउ यू मे आस्क कि india इस मीटिंग में क्यों जाएगा, india तो इस सात मेंबर्स में है नहीं। देखो आप लोग को बता दूं कि india का जो स्टेचर है वो लगातार राइज कर रहा है। india दुनिया देख रही है कि एक बहुत ही बड़ा इकोनॉमिक पावर बनने वाला है फ्यूचर में, इसीलिए सिर्फ इस मीटिंग में ही नहीं, पिछले कई मीटिंग्स में आप लोग देखोगे तो india स्पेशली इनवाइटी होता है इस तरीके की G7 की मीटिंग में। 2019 में ये फ्रांस में हुआ था, उसमें india को बुलाया गया था। 2020 में फिर ये यूएसए में होना था लेकिन कैंसिल हो गया था। 2021 में जर्मनी में हुआ था, उसमें बुलाया गया था, उसके बाद भी india को बुलाया गया था। तो इस तरीके से जो हर मीटिंग है ये, इसमें india को बुलाया जाता है, india का जो बढ़ता हुआ स्टेचर है उसको देखते हुए। ना अभी मैंने आप लोग को बताया कि अभी हाल में ही कुछ साल पहले ही रशिया को इस ग्रुप में से निकाला गया। और दूसरा मैंने ये भी बताया कि ये जो ग्रुप है ये दुनिया के जो टॉप इकोनॉमीज है, टॉप सेवन इकोनॉमीज है, उनका ग्रुप हुआ करता था। तो इसमें फिर भी आप लोग को कहीं देखो तो चाइना नहीं मिलेगा, जबकि हम लोग जब सब जानते हैं कि चाइना जो है वो आज के टाइम में दुनिया का सेकेंड लार्जेस्ट इकोनॉमी है। यही दो कारण, रशिया को निकालना और चाइना का इसमें ना होना, इस ग्रुप को ऐसा इमेज देती है कि ये वेस्टर्न कंट्रीज जो है उनका रिप्रेजेंटेटिव है। तो अब ये वर्ल्ड की रिप्रेजेंटेटिव ना बन के, वर्ल्ड की इकोनॉमी जो है उसके रिप्रेजेंटेटिव ना बन के, ये ग्रुप जो है वेस्टर्न कंट्रीज का रिप्रेजेंटेटिव एक तरीके से बन गया है। हालांकि इसमें जापान भी आप लोग को मिलेगा जो कि ईस्टर्न कंट्रीज में है।
लेकिन उसके बाद भी वेस्ट का ये एक तरीके से रिप्रेजेंटेटिव की तरह आज के टाइम में देखा जाता है। और देखो होता क्या है ना कि जब भी वेस्टर्न कंट्रीज में बोलता हूँ तो आपके दिमाग में आता होगा कि वो कंट्रीज जो जोग्राफिकली वेस्ट में है, और ये आना भी चाहिए, इसमें कुछ गलत भी नहीं है, वेस्ट का मतलब वेस्ट ही होता है और क्या होता है। लेकिन अक्सर कुछ कंट्रीज जो कि वेस्ट में नहीं है लेकिन जो आइडियोलॉजिकली इनके साथ अलाइन करती हैं, ओपन मार्केट की बात करती है, गवर्नमेंट के रोल को कम बताती है, इनकी तरह वैल्यूज़, इनकी जो आइडियोलॉजी है, वेस्टर्न कंट्रीज़ की जो आइडियोलॉजीज है वो शेयर करती हैं, अक्सर उन कंट्रीज़ को भी इसमें इंक्लूड कर दिया जाता है। जैसे कि ऑस्ट्रेलिया, जापान, इन सब का भी नाम आप लोग जब सुनते होगे तो आप लोग को इन्हीं कंट्रीज़ के साथ अलाइन पाते होगे। साउथ कोरिया भी इसी तरीके की कंट्री है। तो ये जो कंट्रीज़ हैं इनको भी अक्सर जब वेस्ट की बात की जाती है, खासकर से जब इकोनॉमिक्स की बात की जाती है, तो इन्हीं के साथ देखा जाता है, at par with this countries देखा जाता है। इसीलिए जापान के होने के बावजूद भी मैं से एक ऐसी भी इमेज एक्सपर्ट्स के मन में, लोगों के मन में ऐसी बन गई है कि G7 कंट्रीज जो है ये रिप्रेजेंटेटिव है वेस्टर्न कंट्रीज़ की या फिर वेस्टर्न आइडियोलॉजीज़ की कह लो आप लोग, जिसका कारण है रशिया से इसको निकाल दिए जाना और दूसरा चाइना का इसमें ना होना। इसके अलावा एक ग्रुप है, आप लोग ने नाम सुना होगा काफ़ी ज़्यादा, ब्रिक्स ग्रुप कहते हैं इसको, ब्रिक्स कंट्री कहते हैं, Brazil, Russia, India, China, South Africa इसका फुल फॉर्म है। ये वो ग्रुप है जैसे G7 को वेस्टर्न कंट्रीज का रूप में देखा जाता है ना, वैसे इस ग्रुप को ईस्टर्न कंट्रीज का रिप्रेजेंटेटिव देखा जाता है। रशिया इसमें है, चाइना इसमें है और ब्राजील जो कि ईस्ट में नहीं है लेकिन फिर भी वही कॉन्सेप्ट आइडियोलॉजिकली कह लो या फिर जो इनकम लेवल है उसके हिसाब से कह लो, वो इस ग्रुप के साथ ज़्यादा अलाइन मिलता है और उसके होने के बावजूद भी इसलिए ये जो ब्रिक्स है ये ईस्टर्न कंट्रीज़ का रिप्रेजेंटेटिव देखा जाता है। कोई फॉर्मल इस तरीके की डेफिनेशन नहीं है कि ब्रिक्स जो है वो ईस्टर्न कंट्रीज का रिप्रेजेंटेटिव है, लेकिन आप लोग समझ सकते हो मैं बात कर रहा हूँ इस ग्रुप की इमेज के कि कैसे इमेज इस समय क्रिएट हुई है। तो न्यूज़ क्या आई है अभी हाल में ही कि ये जो ब्रिक्स नेशन है, मैंने आप लोग को पहले बताया कि 2020 तक जो G7 कंट्रीज थी जो कि वेस्टर्न कंट्री के रिप्रेजेंटेटिव की तरह थी एक तरीके से, वो 50% ऑफ टोटल इकोनॉमी होल्ड करती थी। लेकिन अभी 2023 की ही ये न्यूज़ है, कुछ दिन पहले की ही ये न्यूज़ है कि ब्रिक्स कंट्री इस समय जो है वो 31.5% ग्लोबल जीडीपी जो है, वर्ल्ड का टोटल जीडीपी है, उसका शेयर होल्ड करती है। और G7 का अब कितना हो गया इन्हीं 3-4 सालों में, ये घट के हो गया 30%। यानी कि जो ब्रिक्स नेशन है इनने भी G7 कंट्रीज को पीछे कर दिया है। और अब ये जो ग्रुप है ये एक तरीके से कहा जा सकता है, ब्रिक्स एक तरीके से कहा जा सकता है कि वर्ल्ड की जो इकोनॉमी है उसका असली रिप्रेजेंटेटिव है, क्योंकि 31.5% G7 से ज़्यादा परसेंट तो इनके पास है। और इसको सिग्नल की तरह समझो आप लोग, G7 मतलब वेस्ट, ब्रिक्स मतलब ईस्ट, और ब्रिक्स का बढ़ना मतलब, मतलब जो इकोनॉमिक पावर है वो वेस्टर्न कंट्रीज से, यूएस से, यूरोप से शिफ्ट हो रही है ईस्टर्न कंट्रीज में।
एशियन सेंचुरीज जिस टर्म को नाम दिया गया है कि जो इक्कीसवीं सेंचुरी है उसमें एशियन कंट्रीज रूल करेगी, इनकी इकोनॉमी बहुत तेज़ी से राइज करेगी, इनके पास मेजर पावर होगी, वो चीज़ इस चीज़ से होते हुए दिख रही है। हाल का ये ग्राफ है, आप लोग देख सकते हो कि ब्रिक्स कंट्रीज जो है इनका जो जीडीपी है, इनके जीडीपी का जो लाइन है वो क्रॉस कर रहा है G7 की इकोनॉमीज को, G7 का जो ग्राफ है उसको, और ये ऊपर राइज भी कर रहा है और G7 का आप लोग देखोगे तो ये डाउन भी जा रहा है। और ब्रिक्स कंट्रीज़ का जैसे मैंने कि जैसा कि मैंने आप लोग को मेंबर बताया कि पांच इस समय मेंबर है, Brazil, Russia, India, China, South Africa. इसमें अगर आप लोग ब्राज़ील, रशिया और साउथ अफ्रीका की देखोगे ना तो इनकी कोई इकोनॉमी बहुत ही ज़्यादा अच्छी नहीं है। इनकी इकोनॉमी मीडियम लेवल पे कहा जा सकता है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा कोई अच्छी इकोनॉमी, बहुत ही तेज़ी से ग्रो करने वाली इकोनॉमी नहीं है। एक तरीके से india और चाइना के बदौलत जो है ये ग्राफ जो है ये क्रॉस कर रहा है और इसी को देखते हुए uk जो है वो क्या इस बात को एडवोकेट करता है। पहले भी यूएसए की तरफ से भी ये कहा जा चुका है जब ट्रम्प प्रेसिडेंट थे यूएसए के कि india को और कुछ और कंट्रीज़ को G7 का मेंबर बनाना चाहिए ताकि एक बार दोबारा जो इकोनॉमी का शिफ्ट है वो इस ग्रुप में मिल जाए और इस ग्रुप में ये इकोनॉमी का शिफ्ट मिल जाए तो भले ही एक कंट्रीज india की वजह से ये शिफ्ट होगा, लेकिन ज़्यादातर मेंबर्स जो हैं इस कंट्रीज़ की वो कौन होंगी, वो यूरोपियन कंट्रीज़ होंगी जो india की इकोनॉमी को अपने आप में ऐड करके ये दिखाएंगी कि देखो अभी भी हमारा जो ग्रुप है वही सबसे ज़्यादा इकोनॉमिक पावर होल्ड करता है, हम ही दुनिया भर के जो ज़्यादातर डिसीजन है वो ले सकते हैं और वी स्टिल वर्थ इट. तो इसी को देखते हुए ये कहा गया है। और दूसरा हम सब जानते हैं कि चाइना जो इन लोग का कॉमन एनिमी बना हुआ है, सारी कंट्रीज जानती है, ये सारी वेस्टर्न कंट्रीज जानती है, या फिर जो जो कंट्रीज जिसके चाइना के साथ प्रॉब्लम है वो जानती है कि बिना india के मदद से चाइना को काउंटर नहीं किया जा सकता, इसको हराया नहीं जा सकता। तो ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न है uk के इस स्टेटमेंट में। इसके अलावा वेस्ट और ईस्ट को किनारे कर भी दो आप लोग तो चाइना, रशिया, ये इस तरह की जो कंट्री है ये ऑटोथेरियन कंट्रीज है। इसमें जो वन पार्टी या फिर वन लीडर जो डिक्टेटरशिप है इनडायरेक्टली वो चलता है और इसीलिए जो जी ब्रिक्स का बढ़ना, G7 का डाउन करना जाना, ये एक तरीके से ऐसे भी देखा जा सकता है कि जो डेमोक्रेटिक कंट्री हैं उनका डाउनफॉल हो रहा है और जो ऑटोक्रेटिक कंट्रीज़ हैं, जो ऑथोरिटेरियन कंट्रीज़ हैं, उनका राइज हो रहा है। तो इस चीज़ को भी रोकने के लिए, इस पर भी लगाम लगाने के लिए ये जो स्टेटमेंट, ये तरीके का जो इनवाइटिंग india है उसको मिलता है हर साल और मेंबर मेंबरशिप के लिए भी इनवाइट किया जा रहा है, नाटो में भी इनवाइट किया जा रहा है, G7 में भी इनवाइट किया जा रहा है और india में भी इस तरीके की बातें चल रही है कि हम लोग को ये जो ग्रुप है इसको ज्वाइन करना चाहिए।